जय हिंद बच्चों, welcome back. आज मैं बिग अपडेट लाया हूँ आप सभी जो भी हमारे एएनएम वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए गुड न्यूज़ है कि और जो हमारे PNST वाले स्टूडेंट हैं और जो स्टूडेंट बीएससी कर रखा है उनके लिए एक बिग अपडेट है। बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उनकी स्टाफ नर्स की भर्ती आ चुकी है और यह भर्ती है राज्य वाइज। किसके? राज्य वाइज। और जितने भी हमारे MP वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए अपडेट है यह। और जो अपडेट मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, इसमें कितने पोस्ट निकली है, हम फॉर्म कहाँ से भरने वाले हैं, कितना अमाउंट लगने वाले हैं, सिलेक्शन प्रोसेस कब है होगी, इसके बाद आपकी एग्ज़ाम कब होगी, आपको अमाउंट कितना पे करना पड़ेगा, आयु सीमा क्या होगी, तो संपूर्ण जो है विषय पर आज चर्चा करने वाला हूँ आपके साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है आप सभी विद्यार्थियों के लिए जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं और मैं ऐसे ही लेटेस्ट जानकारी आपके लिए लाता रहूँगा। तो ये देखिए कहाँ से निकली सर जी ये भर्ती, तो आपका राज, गजराज चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर द्वारा यह भर्ती निकाली गई है। कितने पोस्ट निकली है, तो यहाँ निकली कितने इक्यासी पोस्ट और दूसरे में देखिए कितने निकले हैं संतावन पोस्ट। तो ऐसे आपको टोटल मिलाकर 160 में अगर आप लोग 80 जोड़ते हैं तो 200 कितने सर जी 40 करीब यह वैकेंसी निकली है। कितनी? 240 करीब यह वैकेंसी निकली। सीधी भर्ती है, आपको एग्जाम देना पड़ेगा और आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा। तो देखिए चलिए मैं बता दूं आपको कितनी पोस्ट निकली है, किस सीट के लिए, कौन सी कैटेगरी में कितनी सीटें यहाँ पर अवेलेबल हैं। देखिए तो आप लोग को बता दूं मैं कि यहाँ पर देखिए जो 81 सीटें हैं केवल महिलाओं के लिए स्टाफ नर्स की भर्ती है। यह आज ही निकली है बच्चों विज्ञप्ति और मैं आज ही आपके लिए यह लेटेस्ट जानकारी लाया है। अनुसूचित अनुसूचित मतलब यहाँ पर जनरल वालों के लिए सीटें हैं सोलह इक्कीस, उसके बाद अनुसूचित जाति के लिए सत्रह, अनुसूचित जनजाति के लिए सत्रह, अनुसूचित जाति के लिए बारह, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए उन्नीस, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए कितने बारह, मतलब ईडब्ल्यूएस का लिए कैंडिडेट। और आपका वेतनमान कितना होगा अठारह हज़ार सात सौ से लेकर इक्यानवे हज़ार तीन सौ तक होगा। तो आपको स्टार्टिंग की सैलरी कितनी होगी, तो सैलरी होगी आपकी अठारह हज़ार से सैलरी होगा। आपको ट्वेल्थ में बायोलॉजी होना चाहिए, बीएससी नर्सिंग होना चाहिए, यह आपके लिए, और आपका रोजगार पंजीयन होना बहुत आवश्यक है अगर आप इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं। आपको फीम जो फॉर्म फिल करना पड़ेगा MP ऑनलाइन के माध्यम से फॉर्म फिल करना पड़ेगा। अभी मैं उसकी प्रोसेस आगे बताने वाला हूँ आपको। चलिए, और दूसरे में कितनी निकली, तो दूसरे दोनों में से किसी भी एक में आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं। चलिए यहाँ देखिए एक सौ सत्तावन पोस्ट है, जिसमें से जनरल वालों की कोई भी सीट नहीं है। सबसे ज़्यादा है आपकी एसटी वाली सीट कितनी तिहत्तर, चार सीट है आपकी एससी की, उसके बाद अड़सठ सीट है आपकी ओबीसी वाले स्टूडेंट की और बारह सीट है अपने ई डब्ल्यू एस वाले कैंडिडेट की। सेम प्रोसेस है दोनों की, वही है जो मैंने अभी क्वालिफिकेशन आपको बताया है। वेतनमान की बात कर लूँ मैं तो वेतनमान अभी बता चुका है मैंने। आरक्षण के हिसाब से आरक्षण मिलता है, आरक्षण वाला तो मैं बार-बार बताते रहता हूँ कि आपको आरक्षण किस सीट पर मिलने वाला है।
उसके बाद चलिए हम लोग बता दूँ यहाँ पर जो अनुसूचित जाति है, अनुसूचित जनजाति है, उनको तो मिलता है, जैसे कि सहरिया भदौरिया है इनको। तो आवेदन शुल्क की बात कर लूँ मैं तो कितना अमाउंट लगने वाला है आपको, बारह सौ रुपये। अगर आप लोग जनरल वाले स्टूडेंट हैं तो आपको कितना लगेगा, बारह सौ रुपये लगेगा। और आप लोग ई डब्ल्यू एस वाले कैंडिडेट है, अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, बैकवर्ड में आते हैं तो आपको हज़ार रुपये लगने वाला है। कितना सर जी, हज़ार रुपये। आयु सीमा तो आपको पता ही है, नॉर्मली आयु सीमा होती है अठारह साल और उससे अधिक से अधिक कितना, चालीस साल। कितना सर जी, चालीस साल। कम से कम आपको अठारह साल होना और अधिक से अधिक चालीस साल। अगर हम चालीस साल से अधिक होते हैं तो आपको आरक्षण भी मिलता है। कितना आरक्षण, मतलब एज में छूट मिलती है आपको कितना, पाँच साल की आपको एसटी वाले स्टूडेंट और आपके एससी वाले स्टूडेंट, ओबीसी वाले स्टूडेंट को तीन साल का इसमें क्या मिलता है, एज रिलैक्सेशन मिलता है। अब इसकी शर्तें दिया हुआ है, मध्य प्रदेश स्वशासी चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर सेवा आदर्श नियम 2018 के अधीन होगा। मतलब ये सब सिलेक्शन की जो है आपको जीवित पंजीयन होना अनिवार्य है, आपकी आयु 2021 के अकॉर्डिंग गिनी जाएगी। यह सब कुछ नॉर्मल बातें हैं, तो इसके बारे में कोई आपको जानना डिटेल जरूरी नहीं है। उसके बाद देखिए आर नीता देखिए कि आपको क्या होना चाहिए। आप जो है विवाह संबंधी जिस उम्मीदवार को न्यूनतम निर्धारित आयु जो है इक्कीस वर्ष की महिला के लिए पूर्व कर विवाह होने उसे इस पद के लिए चयन हेतु अयोग्य माना जाएगा। मतलब अठारह से कम उनका विवाह हुआ उनके लिए क्या अयोग्य माना जाएगा। चलिए, और फर्जी अगर आपके डॉक्यूमेंट होंगे तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यह सब कुछ लिखा है। चयन प्रोसेस देखिए तो आपको एग्जाम देना पड़ेगा। क्या सर जी, चयन प्रोसेस में आपको क्या होना देना पड़ेगा, एग्जाम देना पड़ेगा। चलिए देखिए, तो देखिए यहाँ पर आपको लिखा हुआ है गतिविधि और एक तरफ लिखा है, मतलब आप लोग को फॉर्म कब से फिल कर सकते हैं। आप लोग अठारह पाँच से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और दो छः तक, कब तक, दो छः तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और ऑनलाइन आपकी कब होगी परीक्षा, तो आपकी परीक्षा होगी अठारह छः को। कब होगी, अठारह छः को। तो आप लोग अच्छे से घर बैठे ही अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं। हम आपको प्रीवियस ईयर के पेपर प्रोवाइड कर रहे हैं, हम आपके लाइव क्लासेस ले रहे हैं, तो आप हमसे जुड़कर यह एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। आपके पास अभी भी जो है एक मंथ बचा हुआ है, एग्ज़ाम आपकी एक मंथ बाद होने वाली है। आवेदन प्रक्रिया तो देखिए, आवेदन प्रक्रिया में तो अभी आपको बताने वाला हूँ, MP ऑनलाइन के माध्यम से ही मैं अभी आपको डायरेक्ट लेके चलूँगा वहाँ पर। उसके बाद देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट होना चाहिए। आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, आपका दसवीं की बारहवीं की मार्कशीट होना चाहिए, आपका पास फोटो होना चाहिए, आपका नर्सिंग वाला पंजीयन होना चाहिए। उसके बाद आपके पास फोटो होना चाहिए, तो बता चुका मैंने। बारहवीं आपकी जो अंक सूची है बायोलॉजी से आपने ग्रेजुए आपका ग्रेजुएशन या फिर आपका जो है बारहवीं पास होना चाहिए। उसके बाद आती है और बात, चलिए पेमेंट कहाँ से करेंगे, तो पेमेंट की बात आती है बच्चों, क्या पहले पेमेंट की बात कर लूँ मैं, तो आप लोग एटीएम कार्ड या फिर आपका डेबिट कार्ड या मास्टर कार्ड जिससे भी पेमेंट करना चाहते हैं आप लोग उससे कर सकते हैं। अगर आपके पास MP ऑनलाइन की अगर आईडी है तो आप लोग वहाँ से भी पेमेंट को कर सकते हैं, आसानी होगी आप लोग को पेमेंट करने के लिए। और क्या जानकारी है सर जी यहाँ पर इम्पोर्टेंट, चलिए, यह थी इंपॉर्टेंट जानकारी, यही है इस फॉर्म की बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। यह तो है आपका क्या सर जी, जो आपकी बहेगा जाति वाले स्टूडेंट है और सहरिया भदौरिया, उनके लिए यह आवेदन पत्र है जो आप लोग डायरेक्ट जी फिल कर सकते हैं, इनको फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। चलिए मैं आपको MP ऑनलाइन के ऑफिशियल साइट पर लेके आया हूँ। यहाँ इस फॉर्म का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूँ, आप लोग डायरेक्ट जो है इस फॉर्म पर आ सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखकर। देखिए 18 तारीख मैंने बता चुका हूँ आपको कि 18 से स्टार्ट होंगे, कब तक सर जी 2-6 तक आपके फॉर्म रहेंगे। अप्लाई बटन पर मैं जैसे क्लिक करता हूँ अप्लाई बटन ऑन हो जाएगा। चलिए नेट थोड़ा स्लो चल रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं बच्चों, अभी चलेगा जैसी साइट ऑन हो रही है। ये खुल चुका है आपका फॉर्म, आप यहाँ से फॉर्म को फिल कर सकते हैं। चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसेस बता दूँ। यहाँ पर आपको क्या क्लिक करना है, सिलेक्ट बटन पर क्लिक करना है। आप लोग बोथ में डाल रहे हैं या फिर आपको वन में डालना है। अगर आपको बोथ में डालना है तो सिंपली ऊपर वाले में क्लिक करना है। चलिए उसके बाद क्या करना है, स्टाफ नर्स तो सिलेक्टेड है, आपको कैंडिडेट का नाम डालना है। ठीक है बच्चों, क्या डालना है, कैंडिडेट का आप लोग नाम डालेंगे, एप्लीकेशन नंबर। उसके बाद करना है आपके जो है फादर का नाम या फिर आपको हस्बैंड का नाम डाल सकते हैं। आप लोग अपने मदर का नाम डालना है। उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद आपको आप लोग जो है ई डब्ल्यू एस यहाँ पर सिलेक्ट करना है, डोमेस्ट डोमेस्टिक मीन लिखना है आप लोग। उसके बाद क्या सिलेक्ट करेंगे, आप लोग की कैटेगरी सिलेक्ट करना है, क्या कैटेगरी है। उसके बाद हम लोग क्या सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद हम लोग जो है इंडियन है वो सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम लोग जेंडर सिलेक्ट करेंगे, अपने डेट ऑफ बर्थ डालना है यहाँ पर। उसके बाद आप लोग मैरिड है अनमेरिड है वो डालना है। उसके बाद आपको चिल्ड्रन होंगे तो चिल्ड्रन की डिटेल यहाँ पर डालना है। आप लोग एक्स जो आप लोग पुराने जो है एक्स सर्विस में नहीं है तो नो डालिएगा, सभी पर नो डालिएगा। आईडी में डालना है, अगर आपको आधार कार्ड डालना है तो यहाँ पर आधार कार्ड सिलेक्ट कीजिएगा और यहाँ पर आपका आईडी नंबर सिलेक्ट करना है। एग्जाम सेंटर आपको चूज़ करना है। अगर एग्जाम सेंटर पर आप लोग क्लिक करते हैं तो आप लोग को भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, यहाँ से किसी भी, सागर, सतना, यहाँ से किसी में भी आप लोग चूज़ कर सकते हैं। सेकेंड में भी आप लोग को ऐसा ही फीम आएगा। उसका दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन आपको सिंपली भरना है। दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन भरना बहुत ज़रूरी है, आप यहाँ पर अपना फिल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, आप लोग जी जी एन एम वाले भी डाल सकते हैं और बीएससी नर्सिंग वाले भी इस फॉर्म को डाल सकते हैं। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन नंबर यहाँ डालना है और सिंपली जो है यहाँ पर क्या करना है, येस करके और यहाँ पर डेट डालना है जिस डेट पर आपने रजिस्ट्रेशन कर रखा है। उसके बाद आपको पूरा सिंपली अपना एड्रेस फिल करना है, जैसा आपका अवार्ड नंबर होगा। उसके बाद आप लोग स्टेट से हो गए, आपका डिस्ट्रिक्ट होगा, उसके बाद आपका कौन सा ब्लॉक है, आपका पिन कोड कौन सा है, आपका जीमेल आईडी और आपका मोबाइल नंबर। यह अल्टरनेटिव नंबर है, डाल सकते हैं या नहीं डाल सकते हैं। उसके बाद परमानेंट पर क्लिक कीजिएगा। किस पर ये चेक बॉक्स दिख रहा है, आपको सेम एड्रेस होगा तो सेम पर आपको क्लिक करना है।
चलिए आगे चल के बता दूं मैं आपको, बैंक का डिटेल डालना बहुत ज़रूरी है। बैंक का डिटेल, बैंक का अकाउंट नंबर डालना है आपको, बैंक का नाम डालना है, आईएफएससी कोड डालना है। उसके बाद आपको क्या डालना है, आपका जो है नेम डालना है आपका अकाउंट होल्डर का। आपको क्या करना है, यहाँ पर सिंपली फ़ोटो अपलोड करना है। क्या करना है, यह फॉर्मेट दिया है और यहाँ पर आपको सिंपली अपनी फ़ोटो अपलोड करना है। उसके बाद जो है एग्री बटन पर क्लिक करना है। किस पर, यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो डिजिट आएगा अभी जो है यहाँ पर दिख नहीं रहा है क्योंकि यहाँ पर नेटवर्क की बहुत प्रॉब्लम चल रही है, यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। इसलिए आपको क्या करना है, इसको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर कैप्चा फिल करेंगे आपको पेमेंट का ऑप्शन आएगा। पेमेंट आपको सिंपली अपने मोबाइल के थ्रू ही अपना पेमेंट कर सकते हैं। Debit card, ATM card, master card जो भी होगा आपके पास उससे आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। और उसके बाद की प्रोसेस तो आपको पता ही है सर जी, एप्लीकेशन नंबर मिलेगा और वहाँ से आप लोग प्रिंट आउट ले सकते हैं। अगर कुछ समस्या जाती है फॉर्म से रिलेटेड तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके बताइए। अगर ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है तो मुझे थम्सअप भी जरूर कीजिएगा कि हाँ सर हमें हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि बच्चों एक एक वैकेंसी बहुत महत्वपूर्ण होती है और मैं इधर उधर से कलेक्ट करके लिए आपके लिए यह अपडेट लाते रहता हूँ। तो जय हिंद बच्चों, अगर आप लोग नए होंगे चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अधिक से अधिक बच्चों को शेयर कीजिएगा।